प्रुथिवीपर्नी सपाटी असमान रिते गरम थवाने कारणे पवन्नो प्रवा उत्पन्थाय छे Wind currents are generated due to uneven heating on the earth आ परिस्थितियों नीचे मुझब छे A. दुरूव प्रदेशों तथा विशुव वृत्तिय प्रदेशों नू असमान रिते गरम थवू Uneven heating between the equator and the poles तमे भुगोल मा कदा जुभणेया छो के विशुव वृत्त पासे ना प्रदेशों सूर्यना प्रकाश्वडे महत्तम गरम थाय छे ते विस्तारों नी हवा पन गरम थाय छे गरम हवा उँचे चड़े छे अने शुन्य थी 30 अक्षाउंच ना प्रदेशों ना बन्ने बाजुना पट्टामा आवेली थंडी हवा विशुव वृत्त ना प्रदेश तरफ गती करवा लागे छे आ पवन्ना फूकवानी दिशा उत्तर अने दक्षिन दिशा थी विशुव वृत्त तरफ नी होय छे दुरूव प्रदेशों पासे नी हवा लगभग सहींट डिगरी अक्षाउंच वाला प्रदेश करता थंडी होय छे आ अक्षाउंच आगळनी गरम हुफाली हवा उचे चड़े छे अने दुरूव प्रदेशनी ठंडी हवा तेनी जग्या लिवा धसी आवे छे आरिते आक्रूती 8.8 मा दर्शाव्या मुझब दुरूव ती हुफाला गरम प्रदेशों वच्चे पवन्नो प्रवा रचाए छे मने नवाई ए वातनी लागे छे क्या आक्रूतीमा दर्शावेली पवन्नी दिशा शामाटे बराबर उत्तर दक्षिन दिशा तरफनी नथी पवन्ना प्रवानी दिशा उत्तर दक्षिन दिशामा उत्तर थी दक्षिन के दक्षिन थी उत्तर तरफनी होवी जोईये परन्तु पृत्वीना परिब्रमणना कारणे तेनी दिश्यामा फेरफार थाय छे बी जमीन अने पाणीनू असमान रिते गरम थवूं Uneven Heating of Land and Water तमे प्रक्रण चार मा दरियाई प्रवाहो अने जमीनना प्रवाहो विशेवाचियु हतु उन्नाळामा विश्युव वृत्नी नजीक जमीन जडब्थी गरम थाय छे अने मोटा भागना समय जड़ाश्रय तथा समुद्रनी सापेक्षे जमीननू तापमान वधू होय छे जमीन पर्थी हवा गरम थाईने उंचे चड़े छे जेने कारणे पवन्नो प्रभा समुद्र तरफ थी जमीन तरफ नो होय छे जेने मौसमी पवन्नो मौनसुन विंज कहे छे मौनसुन शब्द अर्बी शब्द मौसम पर्थी आवेलो छे जेनो अर्थ रुतू थाय छे शियाडामा पवन्ना प्रभानी दिशा उल्टाई छे ते जमीन थी समुद्र तरफ नी होय छे हुँ जानवा मांगू छुँ क्या पवन आपणा माटे शुँ करी शके छे समुद्र पर्थी आवतो पवन पाणी नी वराल अने वर्साद लावे छे जे जल चक्रनो एक भाग छे गरम मौसमी हवा पोतानी साथे पाणी नी वराल लईने आवे छे जेने कारणे वर्साद आवे छे वादलो वर्साद लावी ने आपणने आनननो अनुभव करावे छे आपणा देशना खेडूतो पाक माटे मोटे भागे वर्साद पर आधार राखे छे वादलो ने वर्साद माटे घणा लोक गीतो प्रचले छे जो तमे आवों कोई गीत जानता हो तो तमारा मित्रों साथे तेने गाव अहीं आवों एक गीत आपेलूं छे जोके वर्साद दरेक वक्हते सुखदायक होय चे तेवू नथी ते घणीवार मुश्केलियों पण उभी करे छे तमे आवी केटलीक मुश्केलियों नी यादी बनावी शको खरा तमे ते माटे तमारा शिक्षक अने मातापीता साथे वर्सादने लगती मुश्केलियो तथा तेना उपायो नी चर्चा करी शको छो केटलीक प्राकृतिक घटनाओ एवी परिस्थितीने जन्म आपे छे जेती होनारत सरजाय छे जे नाथी मनुश्य, प्राणियो तथा वनस्पतीने माटे संकट उभू थाय छे तो चालो आपणे ते माथी बै परिस्थिती गाजवीज साथेनू वावा जोडू अने चक्रवात विशे अभ्यास करिये गाजवीज साथेनू वावा जोडू अने चक्रवात Thunderstorms and Cyclones भारत जिवा गरम, भेजवाड़ा, उष्णा कटी बंधिय विस्तारमा वारमवार गाजवीद साथे ना वावा जोडा उद्भवे छे जमीनना तापमानना वधारा साथे उपर जतो पवन, प्रबल अती जड़पी बनी जाये छे जे पोतानी साथे पाणीना टीपां उपर लई जाये छे, जिया ते ठरी जाये छे, अने फरीथी जमीन पर पड़े छे नीचे पड़ता पाणीना टीपां अने उपर तरफ जडब थी जती हवा, विजळी अने गड़गडात गाजवीच उत्पन करे छे जेने गाजवीज साथेनु वावा जोडूं कहे छे। तमे आगलना धोरणों मा विजली विशे वधूशीक शो। ज्यारे विजली साथे तोफानावे त्यारे नीचेनी सावचेतियो राकवी आवश्यक छे। एकला अटूला व्रुक्ष्णी नीचे आश्रय न लेवो। जो तमे जंगल मा होव तो नाना व्रुक्ष्णी चे आश्रय लो। जमीन पर सुई जता नहीं। धातुनों हाथो धरागती छत्रीनों उप्योग तमारा रक्षण माटे न करो। बारीनी नजीक बैसमू नहीं। खुल्ला गयरेज, गोडावना शेड, धातुना च्छापरा आश्रय स्थान माटे योग्य न थी। बंद बारणा वाली कार तथा बस आश्रय स्थान माटे योग्य छे। जो तमे पाणी मा हो तो बहार निकलीने कोई मकान माँ जता बारीनी नहीं।